सो हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Sarkari cafe official के ऊपर। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में जैसा कि आपको थंबनेल दिखाई दिया होगा, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं SSC CHSL 2022 TIER 1 के रिजल्ट के बारे में। क्योंकि फ्रेंड्स CHSL 2022 का एग्जाम हुए काफ़ी दिन हो चुका है और अब बच्चों का यहाँ पर इंतजार है कि आखिर कब तक जो इसका रिजल्ट देखने को मिल सकता है। हालांकि आंसर के तो आ चुका है, काफ़ी लोग वहाँ आंसर के से अपना अंदाज़ा लगा लिए होंगे कि हाँ मेरा रिजल्ट कहाँ तक जाएगा, लेकिन फिर भी कुछ बच्चों को रिजल्ट का इंतजार है। तो आज के इस वीडियो में आपको बताऊँगा कि आपका जो रिजल्ट है वो कब तक आपका आउट हो सकता है। तो आप इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा अगर आपको भी जानना है कि रिजल्ट आपका कब तक आएगा, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं और प्रीवियस डेटा को हम लोग लेकर के चलेंगे और उसके बाद हम लोग एनालिसिस करके 2022 रिक्रूटमेंट का हम लोग बताएंगे कि आपका रिजल्ट जो है कब तक आपका आउट हो सकता है। कंफ्यूज यहाँ पर नहीं होना फ्रेंड्स, क्योंकि देखिए 2022 का ही रिक्रूटमेंट है, लेकिन एक साल वैकेंसी लेट चल रही है, जिसके कारण से 2023 में एग्जाम हुआ था, ठीक है। उसी प्रकार से 2021 वाला रिक्रूटमेंट था वो लेट चल के आपका 2022 में आपका एग्जाम हुआ था, तो आपको कन्फ्यूजन नहीं होना है, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं प्रीवियस डेटा की बात करें, यानी कि CHSL 2021 recruitment की अगर बात की जाए तो CHSL 2021 का जो आपका टीयर 1 का रिजल्ट आपका पिछला बार आउट हुआ था वो आउट हुआ था 4 अगस्त 2022 को, ठीक है। 4 अगस्त 2022 को टीयर 1 का रिजल्ट आउट हो चुका था। और वहीं फ्रेंड्स अगर बात करें टीयर 2 का एग्जाम कब से आपका शुरू हुआ था, तो टीयर 2 का जो एग्जाम था फ्रेंड्स वो आपका लगभग डेढ़ महीने के बाद, यहाँ से देख सकते हैं डेढ़ महीने के बाद जो है 28 सितंबर से आपका टीयर 2 का एग्जाम स्टार्ट हुआ था 2021 रिक्रूटमेंट की बात करें तो, ठीक है। वहीं फ्रेंड्स अगर हम इसको लेकर के चलें और 2022 रिक्रूटमेंट का अगर हम कैलकुलेट करना चाहें कि कब तक आपका रिजल्ट आउट हो सकता है, तो देखिए आपका जो टीयर 2 का एग्जाम है वो ऑफिशियली अनाउंस्ड है कि आपका जो 26 जून 2023 से आपका एग्जाम कंडक्ट होगा SSC CHSL 2022 tier 2 examination, ठीक है। तो अगर प्रीवियस डेटा को अगर देख के चले तो डेढ़ महीने से लेकर के दो महीने के बीच में आपका जो है रिजल्ट आने के बाद एग्जाम होता है। तो यहाँ पर एग्जाम डेट तो बताया गया कि 26 जून 2023 से आपका जो एग्जाम स्टार्ट है, ठीक है। तो इसके अगर दो महीने पहले जाएँ या फिर डेढ़ महीने पहले मान के चलो, ठीक है, तो वो बनता है आपका 10 से लेकर के 15 मई के बीच में, ठीक है। तो 10 से लेकर के 15 मई के बीच में जो है आपका SSC CHSL 2022 का रिजल्ट देखने को मिल सकता है। 10 से 15 मई के बीच में कभी भी आपका आउट हो सकता है। और फ्रेंड्स ऐसा भी देखिए अभी जो है सीजीएल का लास्ट डेट था और पोस्ट प्रेफरेंस भी फिल हो रहा है और भी मतलब वैकेंसीज आउट है, जीडी का यहाँ पर हो रहा है, तो जिसके कारण से जो है एसएससी के ऊपर काफ़ी सारा वर्क का लोड है, इसीलिए अभी CHSL का रिजल्ट डिक्लेयर नहीं किया है। जैसे ही ये सारा काम खत्म करती है वो CHSL का भी रिजल्ट आपका डिक्लेयर कर देगी, जो कि 10 से 15 मई आपका बताया जा रहा है कि 10 से 15 मई के बीच में आपका आउट हो जाएगा, ठीक है। तो यही डेट आपको लेकर के चलना है, इसी के बीच में आपका कभी भी रिजल्ट आउट हो सकता है टीयर 1 का। तो और, और जैसे ही अपडेट आएगा इसके ऊपर मैं आपको अपडेट कर दूंगा, ठीक है। तो आज के इस वीडियो को यहीं पर रखते हैं और मुझे पता चल गया, आपको पता चल गया होगा कि आपका जो रिजल्ट आपको कब तक देखने को मिल सकता है, ठीक है। बाकी इसके अलावा कोई भी डाउट है तो पूछ सकते हो और 24 आवर सपोर्ट के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, तो उसको आप ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। तो आज के इस वीडियो को मैं यहीं पर रखता हूँ, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।